अभी हम लोग पढ़ेंगे General Pathology. General Pathology में सिर्फ सुनना है, ये बेसिक है, ये इंट्रो पार्ट है, समझे। न्यूरो एनाटॉमी पढ़ाना था बट यूट्यूब सीखना पड़ेगा क्या क्या डाल सकते हैं क्या क्या नहीं, आधे से ज़्यादा वीडियो वो रिस्ट्रिक्ट कर देता है। सो, अभी हम लोग देखेंगे General Pathology. General Pathology में होता क्या क्या है, पहले इंट्रो सिर्फ देख लेते, पढ़ना क्या क्या है। General Pathology में होता क्या चाहिए, जो हमारी सेल होती है, सेल की हमारी इंजरी हो जाती है। सेल की क्या होती है, इंजरी हो जाती है। General Pathology में पढ़ना क्या चाहिए, सेल की इंजरी के बारे में। अब सेल की इंजरी कैसे कैसे होती है, इसमें तीन टाइप होते हैं। पहले हम लोगों का माइल्ड होता है, दूसरा हम लोगों का मॉडरेट होता है, तीसरा हम लोगों का क्या होता है, तीसरा हम लोगों का सीवियर होता है। किसी भी चीज़ की ऐसे ही होती है, स्टार्टिंग ऐसे थोड़ी है कि डायरेक्ट हार्ट अटैक कर जाएगा, नहीं, उसमें भी हार्ट अटैक में भी थोड़ा सा प्रोसेस होता है, समझे। पहले माइल्ड होगा, फिर मॉडरेट होगा, फिर सीवियर होगा। हाइपोक्सिया की कंडीशन हो जाती है, हाइपोक्सिया बोलते हैं ऑक्सीजन वहां तक नहीं जाना। और ऑक्सीजन क्यों नहीं जाता, because of इशीमिया। और इशीमिया क्या चीज होता है, ब्लड नहीं पहुंच पाना। और ब्लड जब नहीं पहुंचेगा तो जाहिर सी बात है ब्लड ऑक्सीजन लेकर के चलती है और ऑक्सीजन नहीं जा पाएगा। ऑक्सीजन नहीं पहुंचने को हाइपोक्सिया, और यही होता है सेल डेथ की रीजन। पढ़ेंगे डिटेल में पढ़ेंगे। और कोई जैसे नॉर्मल है जो एक्सरसाइज या हल्का फुल्का घूमने फिरने जाते हैं तो चलने के टाइम पे पेन होता है, हार्ट में पेन होती है, समझे, छाती वगैरह में पेन होता है, चेस्ट वगैरह में, पेशेंट ऐसा बताता है आपको, तो उसी को कंडीशन को एजाइना बोलते हैं, समझे, यही चीज है। अब इसमें क्या क्या होता है, इसमें पहला आपका होता है एडेप्टेशन होता है, दूसरा होता है रिवर्सिबल सेल की इंजरी, तीसरा होता है Irreversible सेल की इंजरी। Irreversible सेल समझ लो कि जब इंजरी ऐसे जगह पे पहुंच चुका है जहां से वो सेल दोबारा रीजनरेट ना कर सके या उस ऑर्गन को दोबारा हम लोग ना बना सके, समझे, वो ऑर्गन का सेल पूरा खत्म हो चुका है, वो ऑर्गन खत्म हो चुका है, समझो कि just nearest point to necrosis. Math जिन्होंने पढ़ा होगा तो उनको लिमिट्स पढ़ाया गया होगा, और लिमिट्स में होता है क्या चाहिए, limits t tends to zero. It doesn't mean कि टी हम लोगों का जीरो है, टी टेंड्स टू जीरो मतलब होता है वहां पे टी सबसे नियरेस्ट पॉइंट है जीरो के, समझ रहे हो ना, जो जीरो के सबसे नियरेस्ट पॉइंट होगा वही टी होगा। बट हम लोग वैल्यू पुट कर देते हैं टी इक्वल टू जीरो वहां पे। Question f x equal to something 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 रहता है तो वहां पे एक्स का जगह पे जो भी रहता है टी की टेंस जो रहती है वो पुट कर देते हैं। अब क्यों करते हो वो मैथ वालों से पूछो, समझे। Necrosis, necrosis क्या चीज होती है, सेल की डेथ हो जाती है, उसे हम लोग सिंपल भाषा में necrosis बोलेंगे। अब क्या होता है, कभी कभी सेल को ना खुद सुसाइड करना पड़ता है, सेल ज्यादा हो जाता है या सेल कुछ अलग स्ट्रक्चर बना देता है तो सेल खुद सुसाइड कर लेता है, उसे हम लोग बोलते हैं Apoptosis.
समझे? यहाँ पे क्या होता है, सेल की सुसाइड होती है, समझ रहे हो? अब जो हम लोगों का ये होता है, ये तीन चीजों को देख लेते हैं। तीन चीजों में Adaptation बताया। अब Adaptation में हम लोगों के टाइप्स होते हैं, हर एक चीज को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, सिर्फ अभी इंट्रो देख लो। Adaptation में हम लोगों को क्या चाहिए होता है, hypertrophy, atrophy, hyperplasia and metaplasia, ठीक है, फोर्थ नंबर। अब हाइपरट्रॉफी पहले पढ़ने से पहले एट्रोफी देख लेते हैं। एट्रोफी में क्या चाहिए होता है, वही एग्जांपल रूही को लेकर के आ जाओ। कोई भी इंसान कभी ना कभी ओल्ड एज में जाता है, तो रूही जब ओल्ड एज में जाएगी तो इसकी जो बोन्स है और जो ब्रेन के न्यूरॉन्स है कमजोर हो जाएंगे, समझे? बेसिक बता रहा हूँ फटाफट। तो होता है क्या चाहिए, उसके जो सेल के साइज है, सेल के साइज है और जो नंबर है वो डिक्रीज कर जाते हैं। Because of that her bones और जो ब्रेन के न्यूरॉन्स हैं वो कमजोर हो जाएंगे, समझे? समझ रहे हो ना चीजों को? तो इसे बोलेंगे हम लोग एट्रोफी, ठीक है। उसके बाद एट्रोफी के इसका ये मैंने जो बताया फिजियोलॉजिकल एग्जांपल बताया, पैथोलॉजिकल एग्जांपल बताओ अगर कुछ डिजीज हो जाए। एग्जांपल पोलियो, पोलियो के पेशेंट में क्या होता है, पोलियो के पेशेंट में जो लिम्स होते हैं वो पूरा का पूरा खत्म हो चुका होता है, एकदम छोटी सी हो जाती है, क्योंकि मसल सप्लाई नहीं हो पाता, वहां पे ना ब्लड पहुंच पाता ना ऑक्सीजन पहुंच पाता है, और ना ऑक्सीजन पहुंचेगा तो न्यूट्रिशन वहां की सेल बना ही नहीं पाएगी, एनर्जी बनाएगी नहीं, मूवमेंट होगी नहीं, समझ रहे हो ना। ये जैसे कोई पेशेंट है और पेशेंट का हाफ पैरालिसिस है, फेशियल का हाफ पैरालिसिस एक चीज होता है, एक पूरा का पूरा बॉडी का हाफ पैरालिसिस होता है राइट साइड या लेफ्ट साइड, और एक अपर लिम्ब का पैरालिसिस होता है और एक लोअर लिम्ब का। चार तरह के पैरालिसिस फिजियोलॉजिकल में आपको पढ़ना है फिजियोलॉजी में। हाफ पैरालिसिस को हम लोग हेमिप्लेजिया बोलते हैं, क्या चीज बोलते हैं, हेमिप्लेजिया। अगर इस तरह के पेशेंट है तो इस तरह के पेशेंट में देखने को मिलता है कि जो बॉडी है वो रखे रखे मूवमेंट तो हो नहीं रही है भाई, तो रखे रखे क्या होता है बॉडी की डिसयूज होने लगती है, और डिसयूज के कारण जो उनके सेल्स होते हैं वो सेल्स खत्म होती है, और उसके कारण क्या चीज होता है आप लोग, अ, उसके कारण नॉर्मल से आप लोग बोल सकते हो कि सेल एक तरह से इंजर्ड कर जाता है, समझे। हेमिप्लेजिया के केस में वही, जब ऑर्गेन का डिसयूज कर दो ना, ऑर्गेन का कोई यूज ही ना करो तो उसकी सेल खुद पे खुद खत्म हो जाएगी, समझे, क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही, सप्लाई ही नहीं हो रहा तो ऑक्सीजन कहाँ से जाएगी। वही होता है आप लोगों का, ये हो गया पैथोलॉजिकल एग्जाम्पल। अब दूसरा आप लोगों का आता है, अ, हाइपरट्रॉफी। हाइपरट्रॉफी में क्या चाहिए होगा, हाइपरट्रॉफी से पहले Adaptation समझ लो। Adaptation तो मैंने आपको बताया ही नहीं। Adaptation क्या चाहिए होता है, सेल खुद को बचाने के लिए चीजों को एडेप्ट करती है, उसे हम लोग Adaptation बोलते हैं। Adaptation सिंपल भाषा में कैमोफ्लेज पढ़े होगे क्लास ट्वेल्थ में, कैमोफ्लेज क्या होता है ना, प्रीडेटर्स प्रे पढ़े हो ना, ये खुद को बचाने के लिए अपनी रंग चेंज करते हैं, जैसे गिरगिट वो क्या करता है, रंग चेंज करता है, जैसे रंग में बैठता है उसी रंग में ढल जाता है, तो खुद को अडेप्ट करता है सेल इंजरी से बचने के लिए, उसको Adaptation बोलते हैं, सिंपल सा। और उसमें इतने सारे फॉर्म होते हैं, इसमें बहुत सारे फॉर्म है। इसमें usmle के लेवल पे पढ़ोगे तो इसमें डाइप्लेशिया आएगा, डिस्प्लेशिया, ठीक है, डिस्प्लेशिया आएगा, और एक नियोप्लाज्म वो आपका आ जाता है। नियोप्लेसिया आपका कैंसर के लिए हम लोग पढ़ते हैं, समझे, वो लास्ट टॉपिक होता है। इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन के बाद आपका नियोप्लेसिया का लास्ट टॉपिक होता है कैंसर का। ये है बेसिक चीज है। अब हाइपरट्रॉफी में थे हम लोग, तो हाइपरट्रॉफी में क्या चीज होता है, हाइपरट्रॉफी में आप लोगों का जैसे रूही समझो फूल के हल्की सी फ्लावर जैसी हो गई है, कुछ ऐसा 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 बन गया, बना ही देता हूं मैं ऐसा, ठीक है, ऐसा कुछ। तो अब इसे जाना पड़ेगा जिम, अब ये जाएगी जिम, तो जिम में क्या होगा, जिम में एक्सरसाइज होगा, और because of exercise इसके जो मसल्स है वो ग्रो करेंगे। जैसे नॉर्मल इसमें क्यों ग्रो होगा मसल्स, because of जो सेल के साइज है वो इंक्रीज कर जाते हैं, समझे। सिंपल लैंग्वेज में समझो तो यही हो रहा है सारा कुछ। यहाँ पे क्या हो रहा है, सेल की जो साइज है वो इंक्रीज कर जा रही है। अब आता है हाइपरप्लेक्सिया। हाइपरप्लेक्सिया में क्या होता है, हाइपरप्लेक्सिया में आपका इसमें जो सेल्स के नंबर है, सेल्स के जो नंबर है वो इंक्रीज कर जाते हैं। समझा देता हूँ यहाँ पे, आप लोग समझ नहीं पा रहे होगे। एट्रोफी में क्या चीज होता है, ये समझ लो ये सेल में जो है, ठीक है, इतने सेल है, इसमें क्या चीज होता है, जो सेल के साइज है वो छोटे छोटे हो जाते हैं, और जो यहाँ पे छह है तो यहाँ पे समझ लो चार हो गए। सेल के साइज भी डिक्रीज कर गए और नंबर भी डिक्रीज कर गए, इसको एट्रोफी बोलेंगे। हाइपरट्रोफी में क्या चीज होता है, यहाँ पे जो सेल है, यहाँ पे सेल का जो ये हो गया सेल, यहाँ पे क्या हो रहा है, सेल के जो साइज है वो इंक्रीज कर जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या चीज होगा, हाइपरप्लेक्सिया में, हाइपरप्लेक्सिया में जो सेल के नंबर है वो इंक्रीज कर जाएंगे। क्या होगा, ये जो सेल है ये सेल के नंबर क्या होंगे, इंक्रीज कर जाएंगे, ठीक है, सेल के नंबर इंक्रीज कर जाएंगे, इसको हम लोग बोलेंगे हाइपरप्लेक्सिया। और यहाँ तो ये था आपका हाइपरप्लेशिया। यहाँ पे क्या चीज हो रहा है, सेल का नंबर इंक्रीज कर जा रहा है। अब मान लो रूही से अगर बोला जाए कि तू अपना इतू सा थोड़ा सा लीवर डोनेट करते, मतलब ये जो लीवर का डोनेशन होता है, ये जैसे इतना सा लीवर डोनेट करते, तो ये तो डर जानी है भाई, मेडिकल तो इसे कुछ समझ के बाहर है। तो एक्चुअली होता क्या चाहिए कि जो लीवर है उसका लीवर डोनेट करना है, जो डोनेट करते हैं ना, जो पेशेंट को डोनेट किया जाता है, लोबेक्टोमी बोलते हैं। लीवर का डोनेशन सर्जिकल व्यू में, पॉइंट ऑफ व्यू से लोबेक्टोमी बोलते हैं। तो इसमें इतना सा लीवर डोनेट कर दो, तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे इसकी जो लीवर है इसे नहीं मालूम है, समझे, ये मुझे मालूम है और ये मेडिकल के स्टूडेंट को ही सिर्फ मालूम है।
कोई भी नॉर्मल इंसान से बोलो तो वो डर जाएगा, यार लीवर डोनेट करना बहुत बड़ी बात है, ऐसा ऐसा। तो कुछ टाइम बाद बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हाई कैपेसिटी होती है, इसके सेल की रीजनरेटिंग कैपेसिटी जो होती है बहुत हाई होती है, बहुत ज़्यादा हाई होती है। कुछ टाइम बाद इसकी लीवर फिर से ऑटोमेटिकली इतना अपने आप रीजनरेट करके पूरा का पूरा लीवर बन जाएगा। समझ में आया? तो इसी को बोलते हैं हम लोग क्या चीज, हाइपरप्लेक्सिया। हाइपरप्लेक्सिया में क्या चीज होता है, सेल का नंबर इंक्रीज कर जा रहा है। क्या कर रहे हैं, सेल अपने नंबर इंक्रीज करा करके पूरी की पूरी लीवर बना देगी, समझे, इसको हाइपरप्लेक्सिया। फिर आता है मेटाप्लेक्सिया। मेटाप्लेसिया में क्या चीज होता है, मेटाप्लेसिया में एक सेल दूसरे टाइप में चेंज हो जाती है। एक सेल जो एडल्ट सेल होती है वो दूसरे एडल्ट सेल में चेंज हो जाती है, वन टाइप से दूसरे टाइप में चेंज हो जाती है, उसे बोलते हैं मेटाप्लेक्सिया। इसमें एक न्यू कैरेक्टर एंट्री करा देता हूँ अभी, ठीक है। अब इसका क्या है, ये चेन स्मोकर है, सीरियल स्मोकर है, स्मोकिंग बहुत करता है। तो इसका क्या होता है, इसका जो ट्रेकिया है, इसकी जो ट्रेकिया है, ठीक है, इसकी जो ट्रेकिया है वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे भैया जाहिर सी बात है बहुत सारी कुछ फैलेगी स्मोकिंग से, तो इसकी जो ट्रेकिया है ये ट्रेकिया इन्फेक्ट होगी, समझ रहे हो। और ये ट्रेकिया में क्या चीज होता है, क्या होता है इस ट्रेकिया में, सूडो स्ट्रेटिफाइड कॉलुमनर एपिथेलियम। कौन से एपिथेलियम होते हैं, सूडो स्ट्रेटिफाइड कॉलुमनर एपिथेलियम। और क्या चीज होता है, सीलिया लगा हुआ होता है, कुछ ऐसा होता है, ठीक है, कुछ ऐसा होता है, लंबी लंबी धाराएं रहती है पानी की जैसी, और उसके ऊपर सीलिया लगा हुआ। सीलिया क्या करती है, जो स्मोकिंग में आएंगे ना गंदे गंदे पार्टिकल्स जो आते हैं उसे सीलिया साफ करती है, या कोई भी नॉर्मल एयर भी लेते हो तो सीलिया उसको साफ करती है। सीलिया का काम क्या होता है, क्लीनिंग का काम होता है। तो ये जो है सूडो स्ट्रेटिफाइड कॉलुमनर एपिथेलियम, ये खुद को चेंज कर लेगी, एडल्ट सेल खुद को दूसरे सेल में चेंज कर लेगी। उस सेल का नाम होता है, उस शेप का नाम स्क्वेमस। क्या चीज होगा, स्क्वेमस। स्क्वेमस कैसी होती है, पतली पतली धाराएं होती है इसमें, समझे, आज से कुछ होता है, ये होता है स्क्वेमस। तो एक से दूसरे में चेंज कर जाना, इसको बोलते हैं क्या चीज, मेटाप्लेसिया। क्यों कर रही है ये सारा कुछ, क्यों हो रहा है ये सारा कुछ, खुद को बचाने के लिए हो रहा है। रूही खुद को बचाने के लिए डिफरेंट डिफरेंट नेम चेंज करती है, डिफरेंट नेम चेंज करके खुद को बचाती है, समझे। खुद को बचाने के लिए यहाँ पे एक एग्जांपल दे रहा हूँ, नॉर्मल कुछ भी आप ले सकते हो। तो यहाँ पे खुद को बचाने के लिए सूडो स्ट्रेटिफाइड कॉलुमनर एपिथेलियम से यहाँ पे कौन सी शेप में आ जा रही है, स्क्वेमस, समझ रहे हो, इसको बोलते हैं मेटाप्लेसिया। उसके बाद और ये गैस्ट्रो जीईआरडी में भी होता है। जीईआरडी क्या होता है, गैस्ट्रो गैस्ट्रो इस्ट्रो रिफ्लक्स डिजीज, इसमें भी यही चीज होता है। स्टमक के ऊपर में जो होता है ना पार्ट, ये वाला, इस पार्ट पे स्प्लिंटर बोलते हैं इसे, ठीक है, इस जगह पे होता है। तो यही सारा कुछ है, सारा कुछ पढ़ना आपको। फिर से आपका बहुत Apoptosis में आएगा। Apoptosis में क्या क्या होते हैं? Apoptosis में आपका आता है इंट्रिंसिक आता है और एक्सट्रिंसिक होता है, intrinsic and extrinsic. Necrosis, necrosis में भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। Necrosis में आपका कोगुलेटिव necrosis होता है, लिक्विफैक्टिव होता है, कैसियस होता है, फैट होता है, फिब्रिनोइड और गैंग्रीनस। गैंग्रीनस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें उंगली गिर जाती है, जो लिम्स के उंगली होती है ना, डिस्टल, डिस्टल किसे बोलते हैं? जो दूर की चीज़ है, हार्ट यहाँ पे समझ लो एक बॉडी है, बॉडी के जितने दूर रहेगी, हार्ट से जितने दूर, जहाँ पे जो ब्लड सप्लाई कम पहुंचे, डिस्टल, समझ रहे हैं, डिस्टल, और डिस्टल पार्ट में यहाँ पे अफेक्ट होता है गैंग्रीनस, उंगलियां गिर जाती है। इसका डायग्राम मैं नहीं दिखाऊंगा, डायग्राम दिखाऊंगा तो मैं भी रिस्ट्रिक्ट कर दे यूट्यूब, दिखाई देता हूँ, रिस्ट्रिक्ट करे तो करे, ये होता। ये जो है ने, Necrosis का गैंग्रीनस पार्ट का एग्जाम्पल है, समझे, ब्लड पहुंचना, और ये पूरी की पूरी इसकी फिंगर्स गिर जाएगी। So thanks and best of luck. इसमें तो बेस्ट ऑफ लक बोलने की आदत हो चुकी है इसलिए बोल दिया। सेमेस्टर के लिए, आपके मेडिकल के सेमेस्टर के लिए सारा कुछ पढ़ा दूंगा। ये सिर्फ और सिर्फ इंट्रो पार्ट था। अगर कैसा लगा ये मुझे बताना, अगर सही लगा होगा तो पूरा लेक्चर मैं आपको समझा दूंगा। नॉर्मल से एक बार रिवाइज करा देता हूँ। एट्रोफी में क्या होती है, सेल की नंबर डिक्रीज कर जाती है, हाइपरट्रॉफी में साइज इंक्रीज कर जाता है, और हाइपरफ्लेक्सिया में क्या चाहिए होता है, प्लेसिया में नंबर इंक्रीज कर जाएगी सेल्स की, और मेटाप्लेसिया में क्या चाहिए होता है, चेंज कर लेती है अपने को, समझ में आ रहा नहीं। यहाँ पे जो चेनी स्मोकर था उसकी जो सेल्स थी वो खुद को स्टोटो सूडो स्ट्रेटिफाइड कॉलुमनर एपिथेलियम से प्लस सीलिया भी होता है, वहां से चेंज करके स्क्वैमस बन जाता है, समझे। इसको बोलते हैं हम लोग मेटाप्लेसिया। और भी बहुत सारे हैं, सारा कुछ मैं बताऊंगा। सो thanks, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।